खेसारी लाल यादव जी का इंटरनेशनल भोजपूरी सौंग आसिक का हला बोल पूरे भोजपूरी इंडस्ट्री में अधिकांस भोजपूरी हिरो कलाकार सर्पराइज हो रहे हैं। तो चलिए जानते हैं कि खेसारी जी के इंटरनेशनल भोजपूरी सौंग आसिक को लेकर दिनेस लाल यादव उर्फ निरुवा जी, रवी किसंजी, पावन सिंग, मनोज तिवारी जी और प्रदी पांडे उर्फ चिंटु पांडे ने क्या बोले हैं, क्या रियक्शन दिये ह लेकिन उसे पाले यदि आप लोगों में से किसी ने अगराभी तक मेरी इटूप चैनल प्रभास कॉंसेप्ट को सब्सक्राइब में किये हैं, तो प्लीज मेरी इटूप चैनल प्रभास कॉंसेप्ट को सब्सक्राइब कर लें और साती चैनल के बेलेकन को प्रेस भी कर दे ताकि खेसारी लाली यादब जी से जुड़ी हर एक नई प्रणे अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँचे ओके फ्रेंड्स दोस्तों अलग-अलग मीडिया एक्सकुलोसिव इंट्रिवू के दोरान रवी किसंजी, मनुझ तिवारी जी और निरुवा जी से पुछे जाने पर कि भोजपुरी इंडस्ट्री का हीट मसीन, ट्रैनिंग इस्टार, सुपर इस्टार, खेसारी लाली यादब जी का और भोजपुरी भासा का पहला इंटरनेशनल सौंग आसिक को लेकर आप लोगों की आप सबों की राय रियक्सन क्या है तो फ्रेंड्स आप सबों को बता दूँ कि रवी किसंजी, मनुझ तिवारी जी और निरुवा जी तीनों का जो कोमन मिलता चुलता राय रियक्सन थी, प्रतिक्रिया थी, वो ये थी कि पूरे भोजपुरी इंडस्ट्री के लिए सम्मान गौरव की बात है कि खेसारी जी के वज़त से भोजपुरी भासा का भी घाना, सौंग, इंटरनेशनल लेवल का होने लगा, बनने लगा कि खेसारी जी के वज़त से आज भोजपुरी घानों को जर्मनी जैसे डेवलफ कंट्रीज के लोग भी जानने लगे हैं, सुनने लगे हैं और सराहने लगे हैं, पसंद करने लगे हैं और आप रही बात कि पावन सिंग और चिंटू पांडे ने कहसारीज के आसिक सौंग को लेकर क्या बोले हैं क्या रियक्शन दिये हैं वैसे आप लोग क्या कहना चाहेंगे कि सारीच के आसिक सांग को लेकर कॉमेंट बॉक्स में जब लिखेगा और यदि आप सब को यह वीडियो यह जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें वीडियो को अपने दोस्तों के साथ से यह चलूर करें और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ चैनल के बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें थैंक्स मिलते हैं एक और नई वीडियो लेकर तब तक के लिए गुडवी से स्पोर गुड़ लख